नमस्कार दोस्तो वेलकम बैक माई यूट्यूब चैनल लावित रोनित दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं सोर्सेस ओफ इंडियन कॉंसिटूशन के बारे में कि किस-किस जगह से इंडियन कॉंसिटूशन को लिया गया है कहां-कहां से किस-किस देश के संविधान से कौन- इंडियन कॉंसिटूशन तयार किया गया है हम बात करते हैं दे कॉंसिटूशनल एसेंबली एडाप्टेट दे कॉंसिटूशन ऑन 26 नॉवंबर 1949 जिसको हम लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं 26 नॉवंबर 1949 को इट कैम इंटू इफेक्ट ऑन जनवरी 26 1950 जो की आया 26 जनवरी 1950 ठीक अब हम इसी के बारे में बात कर रहा है अब बात हम करते हैं इंपोर्टेन्ट सोर्सेस ओफ इंडियन कॉंसिटूशन के लिए क्यों इसी देश से इस कॉंसेप्ट को लिया गया इन सारी चीजों को हम इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे सबसे पहले क्यों रिजुलिशन था जो कि डॉक्त जौहरला नहरू के द्वारा यह पेस किया गया था संभिधान सभा में प्रियंबल हम लोगों ने युनाइटेट इस्टेट अफ अमेरिका से लिया है फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट जो है वह फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं आटिकल 12 से लेकर 35 तक डिफाइन करता है जिसमें right to equality की बात करता है आटिकल 14 से 18 तक right to freedom की बात करता है आटिकल 19 से 22 तक right against exploitation की बात करता है आटिकल 23 से लेकर 24 तक right to freedom of religions की बात करता है आटिकल 25 तो 28 तक cultural and educational right की बात करता है आटिकल 29 तो 30 तक right to constitutional remedy की बात करता है आटिकल 32 स से लेकर 35 तक यह हम लोगों ने लिया है युनाइटेड इस्टेट आफ अमरीका से लिया है फिर जो नेक्स बात करते हैं फैडरल इस्ट्रोप्रमेंट की बात करते है कि कौन मैं सब्सक्रानफने। फैडरल ाफ यूर्वाえて प्रेशिडेंट के इनकी भी हम बात करते हैं इसी में यह भी लिया गया है United State of America से फिर जो next आता है impeachment of president किस तरह से presidents का impeachment होता है उनको किस तरह से हटाया जाता है इन सभी का concept हम लोगोंने अमेरिका से लिया फिर judicial रिव्यू की बाता तिए जो लोगों ने लिया फिर हम बात करते हैं रिमूबल और सुप्रीम कोट एंड हाई कोट जजजज का किस तरह से रिमूबल होता है सुप्रीम कोट के जजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज तो हम लोगे ने accept किया था सबसे πरलियमेंटितरी फर्म आफ गर्मेंट को हम लोगे ने जीजब को एडॉप्ट किया तहा जो कि सिंगल सीटेजन सिप हमारे दिपाइन किया घया आर्टिकल 5 छे ले करके चिचिस 이후 रूल प्लॉटिछ जीग किया घया है जोकि डिफाइन किया घया है रूल आफ लॉटर छीध कुरलाहीोट्प protection of the law इसमें बताया जाता है आर्टिकल 14 में फिर उसके बाद से bicameralism की बात की जाती है bicameralism भी United Kingdom से ही हम लोगों ने क्या किया है अडॉप्ट किया है फिर आगे हम बात करते हैं Canada की आखिर में अगर कॉसी फेडरल की तो जब कॉसी फेडरल की बात यहां पर आती है तो केसी वेरे साहब का नाम जरूर आता है जो कि एक प्रोफेसर थे इन्हों नहीं बताया था कि इंडिया का जो constitution है वो कॉसी फेडरल constitution है फिर हम बात करते हैं distribution of power between the central and state किस तरह से central का power और state का power को divide किया गया है जो कि union list में union list में concurrent list में और क्या कहते हैं state list में तीन list में schedule seven में हमको बताया गया है जिसको संग सुची राज्य सुची और समवर्ती सुची कहा जाता है यह हम लोग ने adopt किया है और बताया गया है जो बचे हुए पार्ट होते हैं जो बचे हुए हमारे पास अधिकार होते हैं वह किसमें वेस्ट होता है वह बेस्ट होता है सेंट्रल गवर्मेंट में यह कनाड़ा के concept से हम लोग ने adopt किया अब हम बात करते हैं Ireland से से हम लोग ने क्या-क्या adopt किया है Ireland से सबसे पहले हम लोग ने DPSP को adopt किया है जिसको हम करते है डिरेक्ट्व प्रिंस्पल ऑफ स्टेट पॉलिसी जो कि डिफाइन किया गया है Constitution अफ इंडिया में Article 36 से लेकर Article 51 तक जो की पार्ट फोर में डिफाइन किया गा डिरेक्ट्व प्रिंस्पल ऑफ इस्टेट पॉलिसी फिर हम लोग बात करते हैं नॉमिनेशन आफ मेंबर आफ राज्यसाभा किस तरह से नॉमिनेशन होता है मेंबर साफ राज्यसाभा का यह भी अडॉप हम लोग ने किया है से फिर हम बात करता है एलेक्शन आफ प्रसिदेंट का कि किस तरह से एलेक्शन होता है यह हम लोगों ने अडॉपạo किया है आएरलेंड से जो की define किया गया है Indian Constitution में Article 54 में इस चीज को define किया गया फिर हम बात करते हैं France की आखिर में हम लोगोंने France कि लिया है इसके बारे में हम बात करते हैं जब हम France की बात करते हैं तो यहां पर हम देखते हैं Republic and the idea of liberty equality and fraternity in the preamble ये चीज़े जो है हम लोगों ने France से लिया है अब हम बताना चाहते है equality का मतलब क्या होता है equality का मतलब होता है समानता समानता किसमें समानता to promote among them all सभी में समानता हो सभी के लिए एक समान मौका देने की बात की जाती है जो कि हम लोगों ने France से adopt किया अब बात करते हैं fraternity की fraternity किसको कहते है तो fraternity का मतलब होता है भाईचारा assuring the dignity among all the individuals जितने भी लोग है सब में भाईचारे का बंदुत्व की भावना यहाँ पे जगरित हो इसी की बात की गई है इंडिया में और यह लिया गया है France के constitution से अब हम बात करते हैं कि Government of India Act से आखिर में क्या के लिया गया है Government of India Act जो सबसे बड़ा एक्ट था हमारा उससे हम लोगों ने क्या-क्या adopt किया Government of India Act से जो हम बात करते है Government of India Act की 1935 से तो Government of India Act से हम लोगों ने लिया है Federal Scheme को Federal Scheme को लिया है सबसे पहले Government of India में फिर Provisional Autonomy को लिया है फिर Public Service Commission को लिया है Public Service Commission जो की आज हमारा All India Service हो गया है जो की डिफाइन किया है Constitution of India के Article 312 में 312 में डिफाइन किया जाता है फिर आगे हम बात करते है Office of Governor Office of Governor से बारे में बता जाता है Judiciary के बारे में बता जाता है जो की Supreme Court क्या होता है High Court क्या होता है District Court क्या होता है Subordinate Court क्या होता है ये सारी बाते हम लोगों ने Adopt किया है 1935 के Government of India Act 1935 से फिर Administrative Details को हम लोगों ने भी Adopt किया Government of India Act 1935 से अब हम बात करते है South Africa की कि South Africa से हम लोगों ने क्या-क्या Adopt किया था तो South Africa की जब बात आती है तो South Africa में सबसे पहले तो Procedure for Amending of the Constitution किस तरह से Amendment किया जाता है Amendment को हम लोगों ने Adopt किया है क्योंकि जो Amendment का पावर होता है वो South Africa के द्वारा ही हम लोग लिए है जो कि Define किया गया Article 368 में जो कि 368 में इस प्रकार का Provision दिया है कि Constitution of India में किसी वी चीज को 368 से क्या कर सकते है Remove कर सकते हैं, Amend कर सकते हैं फिर Election of Raji सभा के बारे में भी South Africa से हम लोगों ने एडाप्ट किया है फिर हम बात करते हैं जर्मनी की वीमर Constitution से क्या हम लोगों ने लिया जर्मनी की वीमर Constitution से हम लोगों ने Emergency का Provision लिया है जो कि Constitution of India में डिफाइन किया गया Article 352 से लेकर 366 तो 360 तक और जो कि है Part 15, Part 18 में हमको Define किया गया है Emergencies के Provision करता है किस तरह से वो Suspend हो जाता है यह बाते हम लोगों ने लिया है जर्मनी के वीमर Constitution से फिर अब हम बात करते हैं Soviet Union से Soviet Union से हम लोगों ने क्या लिया जिसको हम लोग USSR के नाम से हम लोग जानते थे यहां से हम लोगों ने तीन चीज को Adopt किया है पहले fundamental duties को Adopt किया है फिर ideal of social economic and political justice in preamble जो बात की जाती है जो preamble में बात की जाती है Justice क्या होता है Liberty क्या होता है Equality क्या होता है Fortunity क्या होता है और Republic क्या होता है यह सभी concept को हम लोग USSR के concept से लिया है Justice कैसा होना चाहिए Social होना चाहिए सभी हमारा liberty होना चाहिए बात करते हैं हम लोग Equality की Equality कैसा होना चाहिए सभी में बराबर होना चाहिए सभी के साथ एक तरह का भाईचारा Equality होना चाहिए State के द्वारा बताया जाता है फिर fraternity कैसी होना चाहिए fraternity भी जो होनी चाहिए वो भी एक जायस होना चाहिए एक नेशन में यही बात बताई गई है अब हम बात करते हैं अस्ट्रेलिया की constitution से हम लोगों ने क्या लिया है अस्ट्रेलिया से हम लोगों ने लिया है freedom of trade and economic with the country and between the state freedom of trade के बारे में हम लोगों ने लिया है कि किस तरह से freedom रखा जाएगा trade में यह constitution में define किया गया फिर हम लोग concurrent list की बात करते है है conquist i7 में हमको define किया गया जो state list में जो बाते रखा जाती है्यों यूनियन लिण लिष्ट में बाते रखा जाती है st madam फ IT में रखी जाती है तो वह हम लोग ने आस्त्रेलिया की concept से लिया है फिर लैंगवेज आप दी परीम्बल किया लैंगवेज रोगा प्रियम्बल का यह भी हम लोग ने आश्डालिया के काणदी से में हमको बता ऐगा था जिसमें हर एक चीज को अच्छे से, डिफाइन आगया था तो दोस्तों, इधन ही था, जिसमें हम बता रहा था जिकिस्टीूशन आफ इंडिया के तो अब मैं बताना चाहता हूं, मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगों को ये सेशन बहुत पसंद आ रहा होगा इसी तरह से लीगल जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल पे बिजिट करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और विडियो को लाइक करें और सबसे बड़ा काम ये करें कि आप लोग इसको देखने के बाद अपने फ्रेंड ग्रूप में इसको सेयर करें जिससे कि उनको भी इस प्रकार की जानकारियां प्राप्त होती रहें बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों थैंक्यू